भारत का मिशन वर्ल्ड कप जीत के साथ किया आगाज, आयरलैंड को आठ विकेट से धो डाला। भारत ने टी world cup 2024 के अपने पहले मैच में आयरलैंड को आठ विकेट से हरा दिया है। रोहित शर्मा ने 50 लगाई, लेकिन उनका कंधे का दर्द भारतीय टीम के लिए परेशानी खड़ी कर रहा है। भारत ने आयरलैंड को आठ विकेट से रौंद डाला है। विराट कोहली के जल्दी आउट होने के बाद रोहित शर्मा और RishabhPant के बीच बेहतरीन साझेदारी के बलबूते टीम इंडिया ने t20 world cup 2024 में जीत के साथ अपने अभियान की शुरुआत की है। रोहित शर्मा ने इस मैच में सैंतीस गेंद में बावन रन की पारी खेली, लेकिन वे कंधे में दर्द के कारण बिना आउट हुए मैदान से बाहर चले गए। आयरलैंड पहले खेलते हुए छियानवे रन के स्कोर पर सिमट गई थी, जिसके लिए सबसे ज़्यादा रन गैरेथ डेलानी ने बनाए। डेलानी ने 14 गेंद में 26 रन बनाए। वहीं जब भारतीय टीम लक्ष्य का पीछा करने आई तो उसने 10 ओवर शेष रहते विश्व कप में अपनी पहली जीत दर्ज कर ली है। सतानवे रन के लक्ष्य का पीछा करने उतरी भारतीय टीम की शुरुआत शानदार रही, क्योंकि टीम ने दो ओवरों में ही 22 रन ठोक डाले थे। मगर तीसरे ओवर की चौथी गेंद पर विराट कोहली बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में आउट हो गए। कोहली कोहली केवल एक रन बना पाई। कोहली के आउट होने के बाद हालांकि पावर प्ले ओवरों में भारत का कोई विकेट नहीं गिरा, लेकिन गेंद की मूवमेंट में RishabhPant और रोहित शर्मा को परेशानी में डाले रखा। पहले छह ओवरों में टीम ने एक विकेट के नुकसान पर उनतालीस रन बना लिए थे। इस बीच नौवें ओवर में हिटमैन ने दो जोरदार छक्के लगाकर समा बांधा और उन्होंने 36 गेंदों में 50 पूरी की। 10 ओवर में भारत ने एक विकेट खोकर छिहत्तर रन बना लिए थे और टीम को अब भी 60 गेंद में 21 रन चाहिए थे। इस बीच ग्यारहवें ओवर शुरू होने से पहले रोहित शर्मा कंधे में दर्द के कारण रिटायर्ड हर्ट होकर डगआउट में लौट गई। सूर्यकुमार यादव मैच को फिनिश करने के चक्कर में जल्दी आउट हो गए, लेकिन RishabhPant ने तेरह ओवर में छक्का लगाकर भारत की आठ विकेट से जीत सुनिश्चित की। विराट कोहली का खास कीर्तिमान। विराट कोहली चाहे आयरलैंड के खिलाफ मैच में केवल एक रन बनाकर आउट हो गए हों, लेकिन उन्होंने अपनी एक ऐतिहासिक स्ट्रीक को कायम रखा है। ये तथ्य हैरान कर देने वाला है कि विराट कोहली आज तक t20 world cup में शून्य के स्कोर पर आउट नहीं हुए हैं। मगर इतना जरूर है कि आज तक कोहली की विश्व कप में कोई भी पारी दो रन से नीचे समाप्त नहीं हुई थी। इसलिए आयरलैंड टी ट्वेंटी विश्व कप के इतिहास में उन्हें सबसे छोटे स्कोर पर आउट करने वाली टीम भी बन गई है। आयरलैंड से कभी नहीं हारा भारत। टी ट्वेंटी क्रिकेट के इतिहास में आयरलैंड और भारत का पहला मैच साल 2009 में खेला गया। आज तक दोनों टीमों के बीच सात टी ट्वेंटी मैच खेले गए थे, जिनमें हर बार भारतीय टीम विजयी रही। ये पहला मौका था जब t20 world cup में भारत और आयरलैंड आमने सामने आ रही थी और इस बार भी रोहित शर्मा की कप्तानी में भारत ने जीत प्राप्त की है। भारत का आयरलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी मैचों में रिकॉर्ड आठ शून्य हो गया है।